नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपकी अपने YouTube channel Shyam classes study में। तो आज के इस वीडियो में लेकर प्लस एग्जाम में आने वाले जीके जीएस के सैंतीस महत्वपूर्ण प्रश्न जो आने वाली यूपी पुलिस की परीक्षा में आपको देखने को मिल जाएंगे। तो इस प्रैक्टिस सेट में आपको सैंतीस प्रश्न दिए जाएंगे। अगर आप सैंतीस प्रश्नों में से तीस प्रश्न भी सही कर लेते हो तो निश्चित ही आपकी एक तैयारी एक बेहतरीन मार्ग में चल रही है। प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको अपना स्कोर और अपने ज़िले का नाम कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करना है, जिससे मुझे पता चल जाए कि मैं ये फ्री शिक्षा किन किन विद्यार्थी तक पहुंचाना चाहता हूं, जिससे वो भी इस प्रैक्टिस सेट को लगाने के बाद उन्हें भी अपनी वर्दी पाने का जो सपना है वो उनका साकार हो जाएगा। तो इस प्रैक्टिस सेट को पूरा करने के बाद आपको शेयर जरूर करना है अपने सभी भाइयों बहनों के पास। वीडियो पसंद आती है तो आपको वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना सैंतीस प्रश्नों का महत्वपूर्ण प्रैक्टिस सेट। तो क्वेश्चन पहला है आपके सामने कि लायर बर्ड किस देश का पक्षी है, यानी लायर बर्ड है जो पक्षी है वो कौन से देश में पाया जाता है? तो यह पाया जाता है ऑस्ट्रेलिया देश में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि श्वेत महाद्वीप के नाम से किसे जाना जाता है? तो श्वेत महाद्वीप के नाम से किस महाद्वीप को जाना जाता है? तो यह जाना जाता है अंटार्कटिका महाद्वीप को श्वेत महाद्वीप के नाम से। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि प्रशांत महासागर का चौराहा किसे कहा जाता है? तो प्रशांत महासागर इसका चौराहा कहा जाता है हवाई द्वीप को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हवाई द्वीप को प्रशांत महासागर का चौराहा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन के सेरेंगेटी वन्य प्राणी अभ्यारण्य किस देश में है? तो सेरेंगेटी वन्य प्राणी अभ्यारण्य कौन से देश में है? ये आपको तो यह है तंजानिया देश में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि बिल्ली बिल्ली उष्णकटिबंधीय चक्रवात कहाँ पर चलती है? तो बिल्ली बिल्ली कहाँ पर चलती है? उष्णकटिबंधीय चक्रवात यह चलता है ऑस्ट्रेलिया में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश कौन है? तो सबसे बड़ा भू आवेष्टित देश है कजाकिस्तान। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने ग्राउंड जीरो कहाँ में स्थित है? यानी ग्राउंड जीरो वो कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है न्यूयॉर्क में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि black hole, blue hill, green hill की पहाड़ियाँ किस देश में स्थित हैं? तो ये तीनों पहाड़ियाँ कौन से देश में? ब्लैक हिल, ब्लू हिल और ग्रीन हिल, तो यह हैं यूएसए में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि नदियों का देश किसे कहा जाता है? तो नदियों के देश के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह जाना जाता है बांग्लादेश को नदियों के नाम से नदियों का देश के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि सुएज नहर का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? तो सुएज नहर इसका राष्ट्रीयकरण हुआ था 1956 को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने अभी कि औरंग ऑरेंज नदी किस देश में प्रवाहित होती है? तो ऑरेंज नदी कौन से देश में प्रवाहित होती है? तो यह प्रवाहित होती है दक्षिण अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि मैत्री अनुसंधान केंद्र कहाँ पर स्थित है? तो जो मैत्री अनुसंधान केंद्र है यह स्थित है अंटार्कटिका में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि लंदन किस नदी के तट पर स्थित है? तो लंदन जो नदी है किस नदी के तट पर स्थित है? तो यह स्थित है टेम्स नदी के तट पर लंस। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि अफीम का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन है? यानी सबसे ज़्यादा अफीम कौन से देश में उत्पादन की जाती है? तो यह उत्पादन की जाती है अफगानिस्तान में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि विश्व का सर्वाधिक व्यस्त जलमार्ग कौन है? तो विश्व का सबसे सर्वाधिक व्यस्त जलमार्ग है, इन चार ऑप्शनों में से कौन सा विश्व का सर्वाधिक व्यस्त जलमार्ग हो सकता है, ये आपको बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए उत्तरी अंटार्कटिका जलमार्ग। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने की अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि प्रायद्वीपों का महाद्वीप कहलाता है। तो प्रायद्वीपों का महाद्वीप क्या कहलाता है ये आपको बताना है। तो प्रायद्वीपों का महाद्वीप कहलाता है यूरोप महाद्वीप। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। यूरोप कहलाता है प्रायद्वीपों का महाद्वीप। ऑस्ट्रेलिया में भेड़ पालन केंद्र केंद्रों पर कार्य करने वाले मजदूरों को क्या कहा जाता है? तो भेड़ों पर कार्य करने वाले, भेड़ पालन पर कार्य करने वाले मजदूरों को ऑस्ट्रेलिया में कहा जाता है जेकारू। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि विक्टोरिया द्वीप किस महासागर में स्थित है? तो विक्टोरिया जो महाद्वीप है वो कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है विक्टोरिया महाद्वीप प्रशांत महासागर में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि एलिफेंटा पास किस देश में है? तो एलिफेंटा जो पास है वो कौन से देश में स्थित है ये आपको बताना। तो यह स्थित है एलिफेंटा पास श्रीलंका में। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि इटली का गंगा किस नदी को कहा जाता है? तो इटली के गंगा के नाम से जाना जाता है पो नदी को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि सेवन हिल्स के नाम से किसे जाना जाता है? तो सेवन हिल्स के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह जाना जाता है रोम शहर को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि पक्षियों का महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो पक्षियों का महा महाद्वीप किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है दक्षिणी अमेरिका महाद्वीप को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि श्रीलंका की सबसे लंबी नदी कौन है? तो श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है Mahaweli Ganga. Option number B इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन है? तो यूरोप महाद्वीप की सबसे लंबी नदी है वोल्गा नदी। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी है। तो एंडीज पर्वतमाला की सबसे ऊंची चोटी, तो यह चोटी है एकांगुआ। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि एमू तथा कोकाबर्रा किस देश का पक्षी है? तो एमू तथा कोकाबर्रा यह दोनों पक्षी पाए जाते हैं ऑस्ट्रेलिया देश में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर कौन है? तो यूरोप महाद्वीप का सर्वोच्च शिखर, तो यह शिखर है एलब्रुज शिखर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि पूर्व का मोती कहलाता है। तो पूर्व का मोती किसे कहा जाता है? तो यह कहा जाता है पूर्व का मोती श्रीलंका को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने कि नहरों का देश कहलाता है। तो नहरों के देश के नाम से किस देश को जाना जाता है? तो यह जाना जाता है पाकिस्तान देश को। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि रॉस सागर कहाँ पर स्थित है? तो रॉस सागर, अब इन तीनों ऑप्शन बता दी कि रॉस सागर कहाँ पर स्थित है। तो यह स्थित है रॉक सागर अंटार्कटिका महाद्वीप में। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि कॉफी पोर्ट के नाम से किसे जाना जाता है? तो इन चारों में कॉफी पोर्ट के कॉफी पोर्ट के नाम से किसे जाना जाता है? तो यह जाना जाता है सेंटोस को। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सेंटोस को कॉफी पोर्ट के नाम से जाना जाता है। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। सुएज नहर का निर्माण कब किया गया? तो सुएज नहर का निर्माण कब किया गया था? तो इसका निर्माण किया गया था अठारह सौ उनहत्तर को। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है आपके सामने कि वाशिंगटन डीसी किस नदी के तट पर स्थित है? तो बासठ वाशिंगटन जो डीसी है वो कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है पोटोमैक नदी के तट पर। ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस देश को वनों का देश कहा जाता है? तो कौन से देश को वनों का देश कहा जाता है? तो यह कहा जाता है कांगो देश को। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपके सामने कि एटलस पर्वत किस महाद्वीप में स्थित है? तो जो एटलस पर्वत है कहाँ पर स्थित? तो यह स्थित है अफ्रीका में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपके सामने कि माजुली द्वीप असम राज्य के किस जिले में है? तो जो माजुली द्वीप है वो कहाँ पर स्थित है, यानी किस जिले में असम के? तो यह स्थित है चोराहट देश सॉरी जोरहाट जिला में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो अब आप बताइए कि आपने इस प्रैक्टिस सेट में कितने प्रश्न सही किए हैं और आपको वीडियो कैसे लगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, कमेंट, चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। मिलते हैं अपन नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद प्यारे साथियों।